नमस्कार दोस्तों, आज की ये वीडियो आप सभी राजस्थान वासियों के लिए बहुत ही खास रहने वाली है। इसी के साथ मैं आपको बता दें कि राजस्थान में यहाँ पर धारा 144 फिर से लागू कर दी गई है और यह धारा 144 31 जुलाई तक लागू रहने वाली है। अब दोस्तों, आप सभी को ये तो पता ही है कि जब धारा 144 लग जाती है तो पाँच व्यक्ति एक जगह एकत्रित नहीं होते हैं और इसी के साथ में ये भी निर्देश दिए गए हैं कि बाहरी जो लोग हैं, राजनीतिक लोग हैं, वो भी यहाँ पर प्रवेश नहीं कर सकते। पूर्ण रूप से उनके लिए प्रतिबंध लगा दिया गया है। आखिर इस प्रकार की ज़रूरत क्यों पड़ी, यहाँ पर देख लेते हैं हम पूरी जानकारी। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, राजस्थान के 33 जिलों से छोटी से छोटी खबर भी सबसे पहले इस चैनल पर अपडेट की जाती है। आप यहां पर देख सकते हैं, झालरा पाटन में कृष्णा वाल्मीकि की हत्या के बाद उपजे तनाव के मद्देनज़र झालावाड़ जिले में धारा 144 के अंतर्गत प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए संपूर्ण जिले में निषेधाज्ञा लागू की गई है। झालावाड़ नगर परिषद एवं झालरापाटन कस्बे में उपजे तनाव में संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, इसलिए जिले में भारी संख्या में लोगों के जमाव व बाहरी राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक व्यक्तियों के आगमन से जनजीवन प्रभावित होना एवं लोक शांति भंग होने की संभावना को देखते हुए जिला कलेक्टर एवं जिला मजिस्ट्रेट झालावाड़ हरिमोहन मीना ने धारा 144 के अंतर्गत प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए संपूर्ण जिले में निषेधाज्ञा लागू कर दी है। तो दोस्तों, यहाँ पर जो ये धारा 144 है और इसमें ये व्यक्ति बाहरी जो व्यक्ति हैं, जो, जो कि राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक व्यक्ति हैं, यह झालावाड़ नहीं आ सकते और ना ही पांच व्यक्ति एक जगह इकट्ठे हो सकते हैं। इसी के साथ में आपको आगे बता दें कि आदेश अनुसार जिले की सीमा में कोई भी पाँच या पाँच से अधिक व्यक्ति एकत्रित नहीं होंगे, कोई भी संगठन, संस्था अथवा समुदाय सभा नहीं करेंगे एवं जुलूस नहीं निकालेंगे तथा न ही कोई प्रदर्शन करेंगे। यह प्रतिबंध सरकारी कार्यक्रम, पुलिस, निर्वाचन संबंधी एवं कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन कार्यक्रम पर लागू नहीं होगा। जिले में किसी भी भारी राजनीतिक, सामाजिक एवं धार्मिक व्यक्तियों के आगमन सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की दृष्टि से बिना अनुमति प्रतिबंधित रहेगा। जिले में कोई भी व्यक्ति सोशल मीडिया के माध्यम से अनावश्यक तथ्य आदान प्रदान नहीं करेंगे। यह आदेश 31 जुलाई तक प्रभावी रहेगा। तो दोस्तों, आप सभी को पूरी जानकारी समझ आ ही गई होगी क्यों, क्योंकि धारा 144 क्यों लगानी पड़ी है और सांप्रदायिक सौहार्द नहीं बिगड़ जाए, इसके कारण जो व्यक्ति हैं उनको भी प्रतिबंध कर दिया गया है। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि जो राजस्थान से जुड़ी हर छोटी से छोटी हाईलाइट खबर होती है इस चैनल पर सबसे पहले देखने को मिलती है, इसलिए अभी तक भी आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही बेझिझक होकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तथा आप राजस्थान के किस जिले से वीडियो देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। धन्यवाद। जय हिंद।